नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 28 सितंबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री ने Eid-e-Milad-un-Nabi की दी बधाई एवं शुभकामनाएं। आज होगा पितृपक्ष मेले का उद्घाटन, ऐसी रहेगी सुरक्षा व्यवस्था। स्पीड मीटर खराब होने पर देना होगा इतना जुर्माना। बिहार के जेलों में बने उत्पाद इस नाम से आएंगे बाजार में। 30 सितंबर से पहले निपटा ले ये जरूरी काम, वरना हो सकता है नुकसान। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NSCL में Junior Officer और Trainee पदों के लिए आवेदन तिथि बढ़ी। नेशनल सीड्स कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा Junior Officer, management Trainee और Trainee के 89 रिक्त पदों पर आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि को बढ़ा दिया गया है। बता दें कि पहले जहां आवेदन करने की अंतिम तिथि 25 सितंबर तक निर्धारित की गई थी, तो वहीं अब यह तारीख 10 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित कर दी गई है। ऐसे में वे अभ्यर्थी जो इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं और किसी कारणवश आवेदन नहीं कर सके थे, वे 10 अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी को राष्ट्रीय बीज निगम लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट indiaseeds.com पर जाकर आवेदन करना होगा। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो योग्यता पदों के अनुसार निर्धारित की गई है। ऐसे में उम्मीदवार जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। मुख्यमंत्री ने Eid-e-Milad-un-Nabi की दी बधाई एवं शुभकामनाएं। आईपीआरडी बिहार के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा राज्यवासियों को Eid-e-Milad-un-Nabi की बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई है। ट्वीट कर लिखा गया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पैगंबर ए इस्लाम हजरत मोहम्मद साहब के जन्मदिन Eid-e-Milad-un-Nabi के पाक अवसर पर राज्यवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई है। मुख्यमंत्री के द्वारा कहा गया है कि पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब की तालीम पूरे मानव समाज की तरक्की और खुशनुदी के लिए थी। उनका पैगाम प्रेम, सहिष्णुता, शांति एवं विश्व बंधुत्व का था। मुख्यमंत्री ने प्रदेशवासियों को पारस्परिक सौहार्द, आपसी प्रेम एवं सहिष्णुता के साथ Eid-e-Milad-un-Nabi मनाने का आह्वान किया है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे अखिलेंद्र मिश्रा के बारे में। अखिलेंद्र मिश्रा का जन्म आज ही के दिन 1960 में हुआ था। यह एक भारतीय फिल्म और टेलीविजन चरित्र अभिनेता हैं, जिन्हें 1990 के दशक की दूरदर्शन फंतासी टेलीविजन श्रृंखला चंद्रकांता में क्रूर सिंह की भूमिका के लिए जाना जाता है। उनके अन्य उल्लेखनीय कार्यों में 1999 की समीक्षकों द्वारा प्रशंसित फिल्म सरफरोश में मिर्ची सेठ का किरदार शामिल है। उन्होंने अकादमी पुरस्कार नामांकित फिल्म लगान में अर्जुन का किरदार भी निभाया। उन्होंने 2008 में हिंदू महाकाव्य रामायण के टेलीविजन रूपांतरण में राक्षस राजा रावण की भूमिका निभाई। अखिलेंद्र मिश्रा ने उन्नीस में रिलीज हुई वीरगति में सलमान खान के साथ खलनायक की भूमिका निभाई। अखिलेंद्र मिश्रा को पहली बार कविता चौधरी द्वारा लिखित और निर्देशित उड़ान में देखा गया था, जिसमें उन्होंने एक छोटी भूमिका निभाई थी। इनकी पहली फिल्म उन्नीस सौ तिरानवे में सुधीर मिश्रा द्वारा लिखित निर्देशित धारावी थी, जिसने उन्नीस सौ तिरानवे में हिंदी में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म, सर्वश्रेष्ठ संगीत निर्देशन और सर्वश्रेष्ठ संपादन के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता था। उन्होंने अकादमी पुरस्कार नामांकित फिल्म लगान में अर्जुन की भूमिका भी निभाई। आज होगा पितृपक्ष मेले का उद्घाटन, ऐसी रहेगी सुरक्षा व्यवस्था। आज यानी कि 28 सितंबर से विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेले की शुरुआत हो रही है। बता दें कि इस बार इस मेले में करीब 15 लाख तीर्थ यात्रियों की पहुंचने की संभावना जताई गई है। मालूम हो कि पितृपक्ष के दौरान विश्व धरोहर महाबोधि मंदिर की सुरक्षा के भी सख्त निर्देश दिए गए हैं। मंदिर परिसर में प्रवेश करने से लेकर बाहर निकलने तक पिंडदानियों व आम श्रद्धालुओं पर विशेष निगरानी रखी जाएगी। इसके अलावा श्रद्धालुओं के पास मौजूद पिंडदान से संबंधित सामग्री व कुछ धातु के बर्तन की जांच लगेज स्कैनर की सहायता से की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुरक्षा को लेकर गया जंक्शन के विभिन्न जगहों पर 108 फोर्स की तैनाती की जाएगी। वहीं मेरी सहेली टीम महिला रेल यात्रियों से बातचीत कर फीडबैक लेंगी। इसके अलावा टिकट दलालों पर नजर बनाए रखने के लिए 10 चुनिंदा जवानों की एक स्पेशल टीम गठित की गई है। पितृपक्ष मेला अवधि में तीर्थ यात्रियों को विधि और यातायात व्यवस्था उपलब्ध कराने के लिए जिला प्रशासन ने ठोस तैयारी की है। पूरे मेला क्षेत्र में तिरालीस जोन में बनाया गया है। सभी तिरालीस जोन को भी तीन सौ उनतीस सेक्टर में बांटा गया है। सभी सेक्टर में पर्याप्त संख्या में दंडाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी, महिला दंडाधिकारी, महिला पुलिस पदाधिकारी व पर्याप्त संख्या में पुलिस बल लगाए गए हैं। बता दें कि यह मेला चौदह अक्टूबर तक चलने वाला है। स्पीड मीटर खराब होने पर देना होगा इतना जुर्माना। बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब बिहार में चलने वाले गाड़ियों में स्पीड मीटर खराब रहता है तो वाहन मालिकों को दो हजार रुपए जुर्माना देना होगा। हालांकि पहले फेज में यह नियम कमर्शियल वाहनों पर लागू किया जाएगा और फिर दिसंबर से यह नियम निजी वाहनों पर भी लागू हो जाएंगे। मालूम हो कि निजी वाहनों पर डीटीओ और एमवीआई जुर्माना लगाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि परिवहन विभाग के द्वारा किए गए एक जांच से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि लगभग साठ फीसदी वाहन ऐसे होते हैं जिनमें स्मार्ट स्पीड मीटर खराब होते हैं, जिससे उन्हें वाहन की गति की जानकारी नहीं मिल पाती और वे यातायात नियम का उल्लंघन करते हुए वाहन का परिचालन तेज गति में करते हैं, जिससे कि सड़क दुर्घटना जैसी घटना घटित हो जाती है। के के पाठक के निर्देश के बाद स्कूल से गायब रहने पर तीन लाख बत्तीस हजार छात्रों के नाम कटे। बिहार में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश के बाद बिहार के सरकारी स्कूलों में पंद्रह दिनों से अधिक समय तक अनुपस्थित रहने वाले छात्रों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए कुल तीन लाख बत्तीस हजार छात्रों के नाम को काट दिए गए हैं। बता दें कि इस बारे में विभाग के अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बच्चों के स्कूल में अनुपस्थित रहने के संबंध में उनके अभिभावकों से शपथ मांगा गया था, लेकिन कई अभिभावक ऐसे थे जिन्होंने विभाग की बात को अनसुना कर दिया गया।
जिसके बाद विभाग की ओर से यह कार्रवाई की गई है। मालूम हो कि अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सबसे ज्यादा जिस कक्षा से बच्चों का नाम स्कूल से काटा गया है उनमें कक्षा चार के छियालीस हजार, कक्षा पाँच के चौवालीस हजार और कक्षा छह के उनतालीस हजार से अधिक छात्र शामिल हैं। गाय पालन के लिए इस वेबसाइट पर आवेदन कर पाएं अनुदान। अगर आप बिहार के नागरिक हैं और गाय पालने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ने और दुग्ध उत्पादन में बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार की ओर से देशी गौपालन प्रोत्साहन योजना के तहत पचहत्तर प्रतिशत तक का अनुदान दिया जाता है, जिसमें से एस सी एस टी के लिए पचहत्तर प्रतिशत तो वहीं सभी वर्गों के लिए पचास प्रतिशत का अनुदान का प्रावधान है। ऐसे में अगर आप भी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको गव्य विकास विभाग के website dairy dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन करना होगा। मालूम हो कि इस योजना के तहत दो दुधारू पर दो लाख बयालीस हजार रुपए, चार दुधारू पर पांच लाख बीस हजार रुपए, पंद्रह गायों पर बीस लाख बीस हजार और बीस गायों पर छब्बीस लाख सत्तर हजार रुपए ऋण का प्रावधान है। पूर्व मध्य रेलवे ने बारह ट्रेनों को किया रद्द। रेलवे की ओर से दक्षिण मध्य रेलवे के विजयवाड़ा मंडल के बापटला स्टेशन पर तृतीय लाइन के कमीशनिंग हेतु बारह ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि रेलवे की ओर से जिन बारह ट्रेनों को रद्द किया गया है उनमें गाड़ी संख्या शून्य छह पाँच शून्य नौ K S R Bengaluru Danapur special, गाड़ी संख्या शून्य छह पाँच एक शून्य Danapur K S R Bengaluru special, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच नौ Danapur S M V V, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो छह शून्य S M V V Bengaluru Danapur special, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार सात Danapur S M V V Bengaluru special, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार आठ S M V V Bengaluru Danapur special, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार पाँच Danapur S M V V Bengaluru special, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार छः S M V V Bengaluru Danapur special, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार दो S M V V Bengaluru Danapur special, गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच एक Danapur S M V V Bengaluru special और गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच दो S M V V Bengaluru Danapur special train शामिल है। झारखंड की एथलीट सपना करेंगी बिहार का प्रतिनिधित्व। राज्य में खेल को बढ़ावा देने के लिए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किए गए ऐलान की मेडल लाओ और नौकरी पाओ से प्रभावित होकर पड़ोसी राज्य झारखंड के रामगढ़ की रहने वाली सपना कुमारी बिहार का प्रतिनिधित्व करने के लिए पूरी तरह तैयार हो गई है। मालूम हो कि सपना कुमारी वर्ष दो हज़ार तेरह से लेकर वर्ष दो हज़ार तेईस तक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई पदक जीत चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी झारखंड सरकार की ओर से उन्हें मूलभूत सुविधाएं और सम्मान नहीं दिया जा रहा। बता दें कि इस संबंध में सपना कुमारी के द्वारा बताया गया है कि बिहार सरकार के इस बिहार राज्य खेल प्राधिकरण की खेल नीति के बारे में उन्हें इंस्टाग्राम से जानकारी मिली थी, जिसके बाद मैंने खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन से संपर्क किया। उन्होंने मेरा स्वागत किया। मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि वे बिहार के बच्चों को सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे भी करें, मुझे आपकी जरूरत है। तो उन्होंने कहा कि बिहार राज्य खेल प्राधिकरण की तरफ से जो भी सपोर्ट चाहिए वह किया जाएगा।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे चंडी स्थान विराटपुर के बारे में। saharsa में स्थित चंडी स्थान मंदिर देवी शक्ति को समर्पित देश के प्रमुख शक्तिपीठों में से एक है। ऐसा कहा जाता है कि मंदिर हजारों वर्ष पुराना है और मां चंडी यहां स्वयं अवतरित हुई थी। इस मंदिर का इतिहास महाभारत काल से जुड़ा हुआ है, जब पांडव निर्वासन काल में थे उन्होंने यहाँ रुककर मां चंडी की पूजा अर्चना की थी। चंडी स्थान विराटपुर एक दैविक एवं चमत्कारिक मंदिर है और ऐसा देखा गया है कि मां की पूजा अर्चना के दौरान चढ़ाया जाने वाला जल कहाँ जाता है, इसकी जानकारी आज तक किसी को नहीं मिल पाई है। पुरातत्व विभाग द्वारा दो बार सर्वेक्षण किया गया। सर्वेक्षण में हजारों वर्ष पुराने अवशेष भी मिले हैं। खुदाई से यह प्रमाण मिला है कि मंदिर हजारों वर्ष पुराना है और लोगों के प्रमुख आस्था का केंद्र है। अनंत मनोहर होंगे राज्य मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई बैठक में सर्वसम्मति से बिहार मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में अनंत मोहन बदर के नाम पर सहमति जताई गई है। बता दें कि बैठक में अनंत मोहन बदर के नाम का प्रस्ताव बिहार विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर के द्वारा दिया गया था, जिस पर सभी के द्वारा सहमति जताई गई। मालूम हो कि इस बैठक में सभापति देवेश चंद्र ठाकुर के अलावा विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी और विधानसभा में विपक्ष के नेता विजय सिन्हा भी शामिल हुए थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अनंत मनोहर बदर पटना हाईकोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश हैं। वहीं अब उन्हें बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में नई जिम्मेदारी दी गई है। रणवीर नंदन ने बताया जेडीयू छोड़ने का कारण। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी कहे जाने वाले पूर्व विधान पार्षद रणवीर नंदन के द्वारा जेडीयू से इस्तीफा दे दिया गया है। बता दें कि उन्होंने अपना इस्तीफा पत्र पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह को भेजा था। हालांकि इस पत्र में उन्होंने यह जानकारी नहीं दी है कि वह जेडीयू से इस्तीफा क्यों दे रहे हैं। वहीं पार्टी की ओर से पत्र जारी कर उन्हें छह साल के लिए बर्खास्त कर दिया गया है। लेकिन इसी बीच उन्होंने जेडीयू छोड़ने का कारण बताते हुए कहा कि हम किसी भी पार्टी में रहकर अपने स्वाभिमान से समझौता नहीं कर सकते। हमने पार्टी के लिए बहुत कुछ किया है और आरसीपी सिंह को लेकर जो बात ललन सिंह कह रहे हैं तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही उस समय हमें आरसीपी सिंह के यहाँ भेजते थे। सीएम कहते थे कि पार्टी के लिए काम करो, संगठन को लेकर काम करना है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से ललन सिंह ने मेरे ऊपर आरोप लगाया है वह कहीं से भी उचित नहीं है। यही कारण है कि मैंने जेडीयू छोड़ दिया है। बिहार के जेलों में बने उत्पाद इस नाम से आएंगे बाजार में। गृह विभाग के द्वारा जेल में बंद कैदियों की ऊर्जा का सकारात्मक इस्तेमाल करने के लिए उनको जेल परिसर में ही चलाए जाने वाले विभिन्न लघु उद्योगों से जोड़ दिए गए हैं। ऐसे में इनके द्वारा जिन भी उत्पादों का निर्माण किया जाएगा उन्हें बाजार में मुक्ति ब्रांड के नाम से बेचा जाएगा। इससे न केवल कैदियों की कार्यकुशलता बढ़ेगी बल्कि उनकी आय भी बढ़ेगी। बता दें कि बिहार के जिन जिलों में जिन सामग्रियों का उत्पादन किया जाएगा उसमें आदर्श केंद्रीय कारा बेउर में सरसों तेल, चना सत्तू, जीरा, गोलकी, धनिया, मिर्च व हल्दी पाउडर, स्लाइस ब्रेड का उत्पादन किया जाएगा। इसके अलावा muzaffarpur में सरसों तेल, मसाला पाउडर, लकड़ी के flower pot, folding stool, chair और डिजाइनर ड्रेस, गया में डिजाइनर ड्रेस, कुर्ता पायजामा, गमछा, चादर, फिनाइल और कास्टिंग साबुन। भागलपुर में सरसों तेल, मसाला पाउडर, purnea में सरसों तेल, चना सत्तू, मसाला पाउडर, भागलपुर में प्रिंटिंग प्रेस, नोटपैड, चप्पल, ऑर्गेनिक कंपोस्ट, कुर्ता पायजामा, हर्बल टी का उत्पादन किया जाएगा। इसके अलावा फुलवारी शरीफ, आरा, बक्सर और मोतिहारी के जेल में भी विभिन्न तरह के उत्पाद बनाए जाएंगे। बिहार आएंगे बॉलीवुड सिंगर अंकित तिवारी। katihar के 50वें स्थापना दिवस को लेकर जोरों शोरों से तैयारियां की जा रही है। इसी कड़ी में अब katihar डीएम रवि प्रकाश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि katihar के 50वें स्थापना दिवस पर सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाएगा, जिसमें बॉलीवुड के जाने माने गायक अंकित तिवारी भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। बता दें कि अंकित तिवारी 2 अक्टूबर को खास बनाने के लिए कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। उनके द्वारा इस दौरान एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन भी किया जाएगा। बता दें कि डीएम के द्वारा अपील करते हुए कहा गया है कि अधिक से अधिक संख्या में लोग राजेंद्र स्टेडियम पहुंचे और सांस्कृतिक कार्यक्रम का आनंद उठाएं। इसके अलावा डीएम की ओर से स्थापना दिवस से जुड़ी एक वीडियो भी रिलीज की गई है। प्रदेश में बारिश की संभावना न के बराबर। बिहार में मौसम का मिजाज एक बार फिर से करवट लेने वाला है। पिछले दिनों जिस तरह से प्रदेश में बारिश हुई है, एक बार फिर से उसी तरह की मानसूनी एक्टिविटी बनी हुई है। हालांकि प्रदेश में जिस तरह से तापमान में बढ़ोतरी हुई है, ऐसे में उमस से लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा। पिछले दिनों राजधानी और उसके आसपास के जिलों में बारिश दर्ज की गई है। वर्तमान में प्रदेश में मानसून कमजोर होने के कारण कम बारिश दर्ज की जा रही है। बता दें कि मौसम विभाग ने 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को प्रदेश के दक्षिण के जिलों में बारिश की संभावना जताई है। साथ ही यह भी कहा है कि प्रदेश के एक या दो स्थानों में वज्रपात होने की संभावना है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। 30 सितंबर से पहले निपटा ले ये जरूरी काम, वरना हो सकता है नुकसान। सितंबर का महीना खत्म होने में अब बस कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में कुछ काम ऐसे हैं जो आपको 30 सितंबर से पहले निपटा लेने जरूरी हैं, नहीं तो आपको इसका नुकसान सहना पड़ सकता है। जिसमें से सबसे पहला काम 2000 रुपए के नोट को बैंकों में जाकर बदलना है। अगर आपके पास भी 2000 के नोट है तो 30 सितंबर 2023 तक बैंक में जाकर उन्हें बदलवा ले। ऐसे में ये नोट रद्दी के समान हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आप सरकारी योजनाओं, पब्लिक प्रोविडेंट फंड और सुकन्या समृद्धि योजना समेत अन्य में इन्वेस्ट करने का चाहते हैं तो फिर आप 30 सितंबर तक आधार नंबर अपडेट करा ले। अगर ऐसा नहीं होता है तो आपका अकाउंट फ्रीज हो सकता है या निवेश पर रोक लग सकती है। भारतीय रिजर्व बैंक के दिशा निर्देशों के मुताबिक बैंक लॉकर लेने वाले ग्राहकों को नए एग्रीमेंट पर साइन करना जरूरी है। यदि आपका भी इन बैंक में लॉकर है तो फिर आप भी 30 सितंबर 2023 तक बैंक लॉकर एग्रीमेंट पर साइन कर ले। वहीं एफडी में निवेश करने वाले इन्वेस्टर्स के लिए भी एसबीआई की वी केयर स्कीम में निवेश करने का आखिरी मौका है और 30 सितंबर 2023 को एलआईसी की धन वृद्धि प्लान भी बंद होने वाली है। चारा घोटाले मामले में सजा बढ़ाने की याचिका पर हाई कोर्ट में हुई सुनवाई।
बीते दिन झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस रंगन मुखोपाध्याय की अध्यक्षता वाली खंडपीठ के द्वारा बहुचर्चित चारा घोटाले में देवघर जिला कोषागार से नवासी दशमलव दो सात लाख रुपए की अवैध निकासी से जुड़े मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव की सजा अवधि बढ़ाने की सीबीआई की अपील याचिका पर सुनवाई की गई। बता दें कि इस दौरान कोर्ट के सामने सीबीआई के द्वारा यह मांग की गई कि इस मामले में आगे की तारीख दी जाए, जिसके बाद अदालत के द्वारा सीबीआई की इस मांग को स्वीकार करते हुए इस मामले की अगली तारीख दिसंबर के दूसरे सप्ताह में मुकर्रर की गई है। मालूम हो कि इस मामले को लेकर लालू यादव को 2017 में साढ़े तीन साल की सजा मिल चुकी है, लेकिन सजा की अवधि का आधा हिस्सा पूरा करने के बाद उन्हें झारखंड हाईकोर्ट से जमानत मिल चुकी है, जिसके बाद सीबीआई के द्वारा याचिका दाखिल कर कहा गया कि लालू यादव को भी सात साल की सजा मिलनी चाहिए। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख नजदीक। अगर आप भी अपना कारोबार स्थापित करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत बिहार सरकार की ओर से अपना रोजगार शुरू करने के लिए और दूसरों को रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए 10 लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है, जिसमें से बिहार सरकार की ओर से 5 लाख रुपए अनुदान के रूप में तथा 5 लाख रुपए राशि ऋण के रूप में दी जाती है। बता दें कि इस योजना के तहत दी जाने वाली 10 लाख रुपए की राशि पर महिलाओं के लिए, अति पिछड़ा वर्ग के लिए और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए ब्याज दर शून्य प्रतिशत होता है। वहीं युवाओं के लिए ब्याज दर एक प्रतिशत होता है। ऐसे में इच्छुक युवक युवती जो इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं वो तीस सितंबर दो हजार तेईस तक H T T P S colon slash slash Udyami dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। सीएम नीतीश और चाचा पशुपति पारस पर भड़के चिराग पासवान। एलजेपीआर चीफ चिराग पासवान के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और अपने चाचा केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने सीएम नीतीश पर तंज कसते हुए कहा कि नीतीश कुमार की पुरानी रणनीति का हिस्सा रहा है कि वह जिस गठबंधन में रहते हैं उस पर दबाव बनाकर रखते हैं, लेकिन उनकी अब यह प्रेशर पॉलिटिक्स को बिहार की जनता पसंद नहीं करती। वहीं केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि यकीनन वो लोग मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का स्वागत तो करेंगे ही, क्योंकि वो उन्हें ही कोटे से केंद्र में मंत्री बने हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि यकीनन वो लोग मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का स्वागत तो करेंगे ही, क्योंकि वो उन्हीं के कोटे से केंद्र में मंत्री बने हैं, तो उनके लिए स्वागत करना तो बनता ही है। उन्होंने कहा कि दूसरों का डर दिखाकर मौजूद गठबंधन से ज्यादा से ज्यादा लाभ लेना ये मुख्यमंत्री की पुरानी रणनीति का हिस्सा है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय ने अठारह में दिल्ली का शासन संभाला। विश्व बैंक ने 2004 में भारत को विश्व की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कहा। स्टार खिलाड़ी सानिया मिर्जा 2009 में पैन पैसिफिक ओपन के पहले राउंड में हार के बाद बाहर हुई। मुख्यमंत्री मायावती ने 2011 में बहत्तर जिलों वाले उत्तर प्रदेश में पंचशील नगर, प्रबुद्ध नगर और संभल नामक तीन और जिले के निर्माण की घोषणा की।
आध्यात्मिक गुरु शिरडी साईं बाबा का 1836 में जन्म हुआ। हिंदी के साहित्यकार तथा सरस्वती पत्रिका के संपादक श्री नारायण चतुर्वेदी का 1885 में जन्म हुआ। महान स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह का 1907 में जन्म हुआ। अभिनेता पी जयराज का 1909 में जन्म हुआ। भारतीय पार्श्व गायिका लता मंगेशकर का उन्नीस सौ उनतीस में जन्म हुआ। भारत के इकतालीसवें मुख्य न्यायाधीश राजेंद्र मल लोढ़ा का उन्नीस सौ उनचास में जन्म हुआ। प्रसिद्ध भारतीय निशानेबाज अभिनव बिंद्रा का उन्नीस सौ बेरासी में जन्म हुआ। बॉलीवुड अभिनेता रणबीर कपूर का उन्नीस सौ बेरासी में जन्म हुआ। अंग्रेज प्राच्य विद्या पंडित और विधि शास्त्री तथा प्राचीन भारत संबंधी सांस्कृतिक अनुसंधानों के प्रारंभकर्ता विलियम जोन्स का सत्रह सौ छियालीस में जन्म हुआ। मुगल वंश का अठारहवां बादशाह अकबर द्वितीय का अठारह सौ सैंतीस में निधन हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार शिव प्रसाद सिंह का 2008 में निधन हुआ। भारत के पहले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ब्रजेश मिश्र का 2012 में निधन हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध कवि वीरेंद्र डंगवाल का 2015 में निधन हुआ। टेलीग्राम यूजर्स स्टोरी पर लगा सकेंगे music. Instant multimedia messaging app Telegram ने हाल ही में यूजर्स के लिए नए फीचर्स रिवील किए हैं। इन फीचर्स में यूजर्स को स्टोरी और कई सारे तरीके के नए स्टिकर मिलेंगे। अगर आप भी टेलीग्राम यूजर हैं तो आपको इनके बारे में जरूर जानना चाहिए। आपको बता दें कि टेलीग्राम के जरिए आप मैसेज, वीडियो और फोटो तीनों ही सेंड कर सकते हैं। साथ ही टेलीग्राम में व्हाट्सएप की तरह फाइल साइज की कोई दिक्कत नहीं होती। यहाँ हम आपको टेलीग्राम के नए फीचर्स के बारे में जानकारी दे रहे हैं। इसके अलावा टेलीग्राम के यूजर्स अब व्यू वंस मोड में फोटो वीडियो शेयर कर सकेंगे। स्टोरीज को अब टेलीग्राम के चैनल पर भी अपलोड किया जा सकेगा। टेलीग्राम स्टोरीज को भी इंस्टाग्राम स्टोरीज की तरह 6, 12, 24 और 48 घंटे के लिए अपडेट किया जा सकेगा। टेलीग्राम के प्रीमियम यूजर्स स्टोरीज को बूस्ट यानी प्रमोट भी कर सकेंगे। चैनल को बेहतर बनाने के लिए टेलीग्राम अब टिप्स भी देगा। इसके लिए आपको channel info, more statistics, boost check कर सकते हैं। Free Telegram users stickers stories पर एक दिन एक स्टोरी पर एक ही रिएक्शन दे सकेंगे, जबकि प्रीमियम यूजर्स के लिए 5 बार रिएक्शन देने का ऑप्शन है। स्टोरीज में म्यूजिक ऐड करने के लिए आप फोन की गैलरी की मदद ले सकते हैं। वायरल में आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि यह संज्ञान में लाया गया है कि ministry of electronics and IT की कोई तमिलनाडु में डिजिटल इंडिया मिशन के नाम पर लोगों को नौकरी के ऑफर दे रहा है और प्रशिक्षण के लिए पैसे जमा करने के लिए कह रहा है। इन पत्रों में भ्रामक रूप से डिजिटल इंडिया का लोगो और टैगलाइन समान है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि कृपया ध्यान दें कि MEITY या डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन जनता से ऐसे किसी फंड की मांग नहीं करता है। ये दस्तावेज नकली हैं और लोगों को गुमराह करने और धोखा देने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। प्रमाणिक रिक्ति घोषणाओं के लिए हमेशा प्रमाणिक digital India website H T T P colon slash slash digital India dot G O V dot in या M E I T Y website H T T P colon slash slash M E I T Y dot G O V dot in देखें।
काम की बात, आधार कार्ड होते हैं चार तरह के। काम की बात में आज हम आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। बता दें कि UIDAI की ओर से कुल चार तरह के आधार कार्ड जारी किए जाते हैं, जिसमें से पहला प्रकार एक पेपर बेस्ड लैमिनेटेड लेटर है, जिस पर प्रिंट करने की तारीख के साथ साथ आधार बनने की तारीख भी दर्ज रहती है। वहीं दूसरा प्रकार पीवीसी आधार कार्ड होता है, जो हल्का और टिकाऊ होता है, जिसे आप आधार गुम होने पर पचास रुपए शुल्क देकर ऑर्डर कर सकते हैं। वहीं तीसरा प्रकार डिजिटल आधार कार्ड होता है, जो कि एम आधार UIDAI द्वारा जारी किया जाता है। इसमें जानकारी के साथ फोटो भी शामिल होता है। इसके बिना किसी शुल्क के डाउनलोड किया जा सकता है। इसके अलावा चौथे प्रकार में ई आधार कार्ड होता है, जो एक इलेक्ट्रॉनिक आधार कार्ड पासवर्ड से सुरक्षित रहता है। इसे आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से डाउनलोड कर सकते हैं। आरा फैमिली कोर्ट पहुंचे पवन सिंह और ज्योति सिंह। बीते दिन भोजपुरी फिल्मों के अभिनेता व सिंगर पवन सिंह और उनकी पत्नी ज्योति सिंह आरा सिविल कोर्ट के फैमिली कोर्ट पहुंचे, जहां पवन सिंह के द्वारा पत्नी ज्योति सिंह से तलाक की अर्जी दी गई थी। मालूम हो कि उनके तलाक मामले पर बीते 19 सितंबर को ही सुनवाई होनी थी, लेकिन उस दिन कोर्ट नहीं रहने के कारण वे कोर्ट नहीं गए थे। ऐसे में वे कल कोर्ट में पेश होने पहुंचे, जहां पवन सिंह को देखने के लिए कोर्ट परिसर में उनके समर्थकों की भीड़ लग गई। बता दें कि इस दौरान पवन सिंह के समर्थकों के द्वारा उनके नाम के जिंदाबाद के नारे भी लगाए गए। मालूम हो कि पवन सिंह आरा फैमिली कोर्ट भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच पहुंचे थे। सीएम नीतीश ने बीते दिन इन दो महत्वपूर्ण कार्यों को किया पूरा। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बांका सदर अस्पताल में तेरह करोड़ नब्बे लाख रुपए की लागत से नवनिर्मित मॉडल अस्पताल भवन का फीता काटकर एवं शिलापट अनावरण कर उद्घाटन किया गया। वहीं उद्घाटन के बाद सीएम नीतीश ने मॉडल अस्पताल भवन का निरीक्षण कर मरीजों का उपलब्ध कराई जाने वाली सुविधाओं, चिकित्सकों के आवासन, निःशुल्क दवा वितरण आदि के बारे में जानकारी ली। इस दौरान सीएम ने स्वास्थ्य सहायता केंद्र पर स्वास्थ्य मित्र के रूप में सेवारत जीविका दीदियों से बातचीत की और उनके अनुभव जाने। वहीं उन्होंने सदर अस्पताल परिसर में दीदी की रसोई का फीता काटकर एवं दीप प्रज्वलित कर लोकार्पण किया। उन्होंने इंडोर स्टेडियम बांका का भी निरीक्षण किया। इसके अलावा R M K high school Banka परिसर स्थित डिजिटल लाइब्रेरी का निरीक्षण किया और वहां के विद्यार्थियों से बातचीत की। इसके बाद सीएम नीतीश jamui जिला के सोनो प्रखंड स्थित बरनार नदी पर निर्मित क्षतिग्रस्त कॉजवे का भी निरीक्षण किया और निर्देश दिया कि छठ के पहले इस पुल को बनाकर इसे चालू करा दिया जाए। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहाँ में पहला आसियान संयुक्त सैन्य अभ्यास ASEX शून्य एक एन का आयोजन किया जाएगा? Option A Myanmar, option B Indonesia, option C Sri Lanka, option D Zimbabwe.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इंडोनेशिया। अगला सवाल, हाल ही में मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने कब नेशनल सिनेमा डे मनाने की घोषणा की है? ऑप्शन ए पाँच अक्टूबर, ऑप्शन बी सात अक्टूबर, ऑप्शन सी तेरह अक्टूबर, ऑप्शन डी पंद्रह अक्टूबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तेरह अक्टूबर। अगला सवाल, बिहार का राज्य पक्षी क्या है? ऑप्शन ए तोता, ऑप्शन बी कोयल, ऑप्शन सी कबूतर, ऑप्शन डी गौड़ैया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी गौड़ैया। अगला सवाल, बिहार के किस क्षेत्र में अधिकतम औसत आर्द्रता का अनुभव होता है? Option A muzaffarpur, option B munger, option C patna, option D Bhagalpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी भागलपुर। अगला सवाल, बिहार की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन ए एक सौ तिरपन फीट, ऑप्शन बी एक सौ पचपन फीट, ऑप्शन सी एक सौ पैंसठ फीट, ऑप्शन डी एक सौ इकसठ फीट। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी एक सौ इकसठ फीट। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है जीवन पासवान, मनन कुमार, मोहम्मद फहीम, अतीक खान, प्रयाग सिंह, मोहम्मद असगर कमाल, नुन्नू गोलू कुमार, राजकिशोर महतो, मोहम्मद सकीर हुसैन, पवन सिंह, मोतीलाल कुशवाहा, आर के राज, मनीष कुमार, रघुवंशी पटेल, अमजद राही। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुए तीन मैचों की वनडे सीरीज में आपको कौन-कौन से भारतीय खिलाड़ी का प्रदर्शन अच्छा लगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।